Hello friends, I am Shahbaz Ahmed and you are watching Concept Biology. Friends, हमने Animal Diversity का Chapter 10 स्टार्ट किया था और उसका First Lecture हम Upload कर चुके हैं. अब ये Second Lecture है, जिसमें हम Study करेंगे कि Triploblastic Asylomate Organisms कैसे Developed हुए यानि कि इनका Evolutionary Perspective देखेंगे. सबसे पहले हम अपने Previous Lecture का Overview कर लेते हैं. Phylum Pretty Helminthes के बारे में हमने जर्नल बात की थी के Platy का मतलब होता है Flat और Helminthes को कहते हैं Worms को. तो इस Phylum में हमने Flat Worms को रखा था. इसकी Four Classes थी. सबसे पहले हमने Class Tribularia को Study किया था जो के Free Living थे और इसमें हमने Planaria की Example देखी थी. उसके बाद हमने Study किया था Monogenia को. Monogenia एक Ectoparasite थे और जो Fish के गिल्ज में रहते थे और वहां से Food और Blood वगरा उसमें फीड करते थे. उसके बाद हमने Trematoda स्टेडी किया था जो के Phleukes थे और उसके बाद सिस्टोडिया स्टेडी किया था जो के Tape Worms थे और Human Intestines में रहते थे. उसके बाद हमने Second Phylum स्टेडी किया था जो के Numeritia है. Numeritia में हमने पढ़ा था कि ये एक Small Groups of Worms होता है और ये Worms Elongated होते हैं और Unsegmental होते हैं ये Mostly Marians में रहते हैं उसके बाद हमने Gastro Trachia पढ़ा था इसमें वो हमने Worms रखे थे जिनकी Fork Detail थी और इन में तकरीबन इसकी तकरीबन 500 Species थी तो ये हमने कल स्टेडी किया था उसके बाद हमने Characteristics पढ़े थे जो इन Philems में Evoled होए हैं सबसे पहला Characteristics हमने पढ़ा था कि इन में Triploblastics Germs Layer बन गए हैं यानि कि Mesodermals Layer आ चुकी है उसके बाद हमने Brain देखा था कि इन में Gangliotid Cerebarium से आ चुक है जो कि Brain के तोर पर Act करता है उसके बाद हमने देखा था कि इन में Bilateral symmetry आ चुकी है तो ये था Previous Lectures का Overview अब हम स्टार्ट करते हैं कि किस तरह ये Organisms Develops हुए हैं सबसे पहले View है कि कुछ चैन्टेस्ट कहते हैं कि ये Radial symmetry से Evoled हुए है Radial symmetry यानि Radial Organisms कौन थे एक था हमारे पास Nideria Phylum था और दूसरा Tinovora था यानि कि ये थे हमारे पास Radial Organisms और इससे Develops हुए हैं हमारे पास Triploblastics Acillomers ठीक है तो यानि इसके बाद होंगे Triploblastics Acillomers तो हमारे पास थे एक Radial थे और उसके बाद हैं Radial से और Radial से Develops हुए हैं Triploblastics Acillomers और Triploblastics Acillomers तो ये जो हमारे पास स्क्रोप्स बिट्विन Radial Symmetry and Triploblastics Acillomers तो इनके Intermediial होते हैं अब कहां ये जाता है कि ये जो हमारे पास Radial Symmetry वाले Organisms थे जैसा के Hydra था तो Hydra का जो लार्वा होते हैं उसे कहते हैं Plainiola लार्वा और वो Plainiola लार्वा होता है उसकी ये जो Symmetry अगर देख रहे हैं तो ये होता है Bilator Symmetry का तो वो कहते हैं कि Plainiola लार्वा से Develops होए हैं कलास्टर भी ले लिया के मिंबर्स यानि कि जो इसका लार्वा था वो सेक्शली मिचूर हो गया और इस प्रोसेज को हम कहते हैं Pedomorphosis, सेक्शली मिचूर हुआ और उससे Organisms Develops होना शूरू हो गया जो के Triploblastics Acillomates थे तो हमारे पास Triploblastics Acillomates होए हैं फ्रम Radials थे तो इनका ये sequence देख लें सबसे पहले थी Multiple Colonies Colonies से Develops होए थे हमारे पास Radial Symmetry वाले Organisms और Radial Symmetry से Develops हो रहे हैं हमारे पास Triploblastics Acillomates तो ये था First View येनिके ये Develops होए हैं फ्रम Radial Symmetry से उसके बाद ये देख लें के ये हमारे पास Nideria था जो के था Diploblastics Radial Symmetry और इससे आगे Develops हो रहा है Platy Helminthes जो के Triploblastics Acillomates हैं और आगे हैं Nematoda जिसे हम Round Worms भी कहते हैं तो Round Worms डिवैल्ब हो रहे हैं Flat Worms से यानि Platy Helminthes से डिवैल्ब हो रहे हैं तो इन में जो होती हैं और ये इंटरमेडियर्स हैं Between the Radial Symmetry and अगे Seed of Silomates Organisms के इंटरमेडियर्स हैं तो ये था फरस्ट व्यू अब नेक्स्ट व्यू देख लें नेक्स्ट व्यू है Evolutions from bilateral ancestors यानि के ये अब इस व्यू के मताबक ये कह रहे हैं कि वो ये पाइलेटरल समीट्रीक वाले और्गनेजम से डिवैल्प्स हुए हैं इस व्यू के मताबक एक सैल था जो के सेंसेशियम था जैसे कि पैरामेशियम होता है और वह एक मल्टी नियूकलियोट्र होता है उसके उसमें सेल मेंब्रेन वगेरा डिवैल्प्स हो गई और वह बन गया मल्टी सैल लग और उनसे डिवैल्प्स हो गए हैं हमारे पास ट्रिपलो बलास्टिक्स एसिलोमेर्स तो यह इनसे डिवैल्प्स हो रहे हैं किनसे यह एक बाइलेटरल समीट्री है और इनसे डिवैल्प्स हो र अर्लियर दैन रेडियल फाइलम और रेडियल फाइलम से डिवैल्पस वह हैं फ्रम देंड तो इनका सीक्वेस्छ देख लें सबसे पहले सेंसेशन्स था जो कि इसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट व्यू जेके हमारे लास्ट व्यू है कि यह स्लो मेर्ष ड्राइब फ्रस्टॉ अब कहा जाता है कि जोमिघियंस कहते हैं बॉड़े कव ठीक तो अब तो अब हमारे पास जा रहा है कि जो सिलो मेर्स हैं यानि के एनलीडा हैं उन से डिवेल्ट हुए हैं हमारे पास फ्लैट वर्म्स ठीक है तो एनलीडा ग्रुप से डिवेल्ट हुए हैं एनलीडा हैं हमारे पास सिलो मेर्स हैं शिलोमेर से कौन है एलेवारों यह सोंन है फ्लैट वाम तो एप ये स्पॉ घेवल्प होग यह भाय गई तो युचे से बॉड़ी कैविटी खतम हो गई है फार्म इट फ्राम सिलोमेर्स यानिके बॉड़ी कैविटी वाले और्गिनेजम से यह इस लोमेर्स डिवैल्प हुए हैं तो दैट वास माई टूडे लेक्चर्ज एंड थैंक्स फर वाचिंग